Hello friends, welcome to our channel NEET NCERT biology. तो आज हम test नंबर जो Mock test 27 का हम Physics का solution देखने वाले हैं जो एनटीए द्वारा प्रोवाइड किया है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, a bar magnet is held at a right angle to uniform magnetic field. The couple acting on the magnet is to be halved by rotating it from this position. The angle of rotation is, answer है 60 डिग्री। इसके एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो टॉर्क हम जानते हैं जो फार्मूला होता है torque equal equal to तो torque equal to M B sine theta, जहाँ थीटा इक्वल टू 90 डिग्री यहाँ पे एंगल दिया हुआ है, राइट एंगल। तो यहाँ पे थीटा इक्वल टू 90 डिग्री, तो जो मेरा टॉर्क जो है वो एम बी हो जाएगा क्योंकि sine theta equal to 1 होता है। तो गिवन है T two equal to half T one. यहाँ पे क्वेश्चन पूछ रहा है कि the couple acting on the magnet to half by rotating its position. तो यहाँ पे हाफ वन दिया हुआ है, तो इसलिए एम बी साइन थीटा जो इक्वल टू हो गया हो गया हा, हाफ एम बी, इसलिए sine theta equal to one by two हो जाएगा। यहाँ पे अगर M B M B cancel हो जाएगा तो theta equal to thirty degree, angle of rotation अब हो जाएगा 90 से 30 माइनस कर देंगे तो 60 डिग्री हमारा आंसर आ जाएगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड पे। A battery of internal resistance 4 ohm is connected to the network of resistance as shown in the figure. To deliver maximum power to the network, the magnitude of resistance R in ohm should be x by 21. Find x. तो यहाँ मेरा डायग्राम दिया हुआ है और इसका निकालना है मैक्सिमम पावर नेटवर्क का, फाइंड x निकालना है। तो यहाँ पे हमारा आंसर 19 आ रहा है। इससे एक्सप्लेनेशन देखते हैं क्या है। तो बोल रहा है the battery has an internal resistance 4 ohm है। From maximum power transfer theorem we know that for maximum power the equivalent resistance of the network should be equal to the internal resistance of the battery. यानी कि मैक्सिमम पावर तब आएगा जब इक्विवेलेंट जो नेटवर्क का जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है वो इंटरनल रेजिस्टेंस के बराबर आएगा, तभी वो मैक्सिमम पावर डिलीवर करेगा। तो यहाँ पे आर जो इक्विवेलेंट हमारा आएगा, अगर हम इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालेंगे तो हमारा यहाँ पे 4 ओम हो, जा, हो जाएगा। सॉरी, यहाँ पे इंटरनल रेजिस्टेंस 4 ओम दिया हुआ है तो आर इक्विवेलेंट हमारा 4 ओम के बराबर आना चाहिए। तो हम आर इक्विवेलेंट अगर निकालेंगे seven R into twelve R by nineteen R equal to twenty eighty four R by nineteen करेंगे और 4 ओम से इक्वल करेंगे तो आर हमारा जो हो जाएगा वो nineteen by twenty one ohm हो जाएगा। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर 3 में।
The transition from the state n equal to four to n equal to three in hydrogen like atom results in ultraviolet radiation. ठीक है, चार से तीन में आ रहा है तो यूवी रे यूवी रे इमिट कर रहा है। ठीक है, the transition in which infrared radiation will be obtained in, तो कब हमारा इंफ्रारेड रेडिएशन होगा? तो हमारा फाइव से जो फोर होता है वो इंफ्रारेड होता है। ये बस लर्न करने का क्वेश्चन है, तो आप इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। Energy of infrared radiation is less than the energy of ultraviolet radiation होता है। ठीक है, इंफ्रारेड का जो रेडिएशन होता है वो यूवी से कम होता है, और ऑप्शन जो वन टू से वन हो रहा है, थ्री टू टू जा रहा है, और फोर टू टू ट्रांजिशन जो हो रहा है वो उसका एनर्जी will be more हो जाएगा, वाइल इन ऑप्शन जो है four to five to four only energy release क्या होगा, लेस होगा। Question number four, the resonant frequency of a series AC circuit consisting of a two micro henry inductor, zero point zero zero five zero point zero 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 five microfarad capacitor and a ten ohm resistance is. तो ये जो है अल्टरनेटिंग करंट का क्वेश्चन है, इसका आंसर हमारा 503 किलो हर्ट्ज आता है। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी का जो फॉर्मूला है F equal to one by two pi under root L C होता है। हमारा एल का वैल्यू यहाँ पे दिया हुआ है 200 और यहाँ पे कैपेसिटर का भी वैल्यू दिया हुआ है zero point triple zero five. तो यहाँ पर वैल्यू पुट कर देंगे इस फार्मूला में तो हमारा 503 किलो हर्ट्ज आ जाएगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में। The coil, a coil of inductance 0.2 Henry and 1 ohm resistance is connected to a 90 volt source. At what rate does the current in the coil grow at the instant the coil is connected at to the source? तो ये हमारा आंसर इसका 450 आ रहा है। इसका हम देख लेते हैं, एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है। जो D I by D T होता है, rate of change of current जो होता है वो ई बाई एल होता है, E M F by inductance. ठीक है, तो यहाँ पे वैल्यू पुट कर देंगे, नाइन्टी वोल्ट दिया हुआ है ई एम एफ का वैल्यू और एल का वैल्यू हमारा जीरो पॉइंट टू दिया हुआ है, तो फार्मूला पे पुट करने पर हमारा 450 एम्पियर पर सेकेंड आ जाएगा। ठीक है, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में। Two coil, two identical capacitors have the same capacitance C, one of them is charged to potential V1 and the other to V2. If the like charged plates are then connected together, then the decrease in energy of the combined system is. हमारा इसका आंसर आ रहा है one by four C V one minus V two square. इसका एक्सप्रेशन देखते हैं तो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी जो होता है Del U equal to decrease in potential energy होगा equal to U initial minus U final होगा, यानी कि initial potential energy minus final potential energy. तो इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी क्या हो जाएगा, हाफ सी वी स्क्वायर होता है पोटेंशियल एनर्जी, तो half C V one plus V two square करेंगे क्योंकि दो पोटेंशियल से चार्ज किए हैं अलग अलग से, तो half C V one V one square plus V two square, पहला का, पहला का हाफ सी वी स्क्वायर होगा, दूसरा का जो होगा half C V two square है, क्योंकि दोनों का कैपेसिटेंस कैपेसिटेंस जो है आइडेंटिकल है, सेम कैपेसिटेंस है, लेकिन अलग अलग वोल्टेज का है। तो इनिशियल जो है पोटेंशियल एनर्जी को माइनस फाइनल पोटेंशियल एनर्जी से कर देंगे, तो फर्स्ट में हो जाएगा half C V one square plus V two square से घटा देंगे हाफ, जो कंबाइन कर दिए, कंबाइन करने पर जो पोटेंशियल जो आ जाएगा C plus C two C हो जाएगा, और जो पोटेंशियल जो हो जाएगा final V one plus V two by two का स्क्वायर कर देंगे, ठीक है, हाफ सी वी स्क्वायर से ऐड कर देंगे, तो हम यहाँ हमारा यहाँ आंसर आ जाएगा half C V one minus V two square हो जाएगा, इसको अगर फर्दर कैलकुलेट करें तो। आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे, two two moving charge of twenty coulomb on moving a charge of twenty coulomb by two centimetre, two joule of work is done, the potential difference between the points is. हमारा आंसर आ रहा आ रहा है जीरो पॉइंट वन वोल्ट। एक्सप्लेनेशन देखते हैं, एक्सप्लेनेशन बता रहा है potential difference between two points in electric field is field is V A minus V B equal to W by Q naught होता है, ठीक है, work done by charge, where W equal to work done by moving charge Q naught from point A to B. हमारा ये पोटेंशियल डिफरेंस का फॉर्मूला है। और पोटेंशियल डिफरेंस जो है होता है V A minus V B होता है, तो डब्ल्यू बाई क्यू नोट होता है। तो यहाँ पे वर्क डन मेरा टू जूल दिया हुआ है और यहाँ पे क्यू नोट का वैल्यू जो है, चार्ज का वैल्यू ट्वेंटी कूलम्ब दिया हुआ है। तो यहाँ हम वैल्यू पुट कर देते हैं फॉर्मूला में, तो टू बाई ट्वेंटी मेरा यहाँ पे जीरो पॉइंट वन वोल्ट आ रहा है, ठीक है। यहाँ पे मेरा गिवन था work equal to two joule और Q naught equal to twenty coulomb, तो हमारा आंसर यहाँ पे जीरो पॉइंट वन वोल्ट आ जाता है। अब आते हैं एट क्वेश्चन नंबर में। A horizontal overhead power lines is at height of 4 meter from the ground and carries a current of 100 ampere from east to west, ठीक है। The magnetic field directly below it on the ground is, यानी कि ये जो करंट जो फ्लो कर रहा है पावर लाइन से, तो ग्राउंड पे कितना ये बनाएगा मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है। मूविंग करंट जो है वो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता ही है। तो हम इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। इसका आंसर हमारा five into ten to power minus six tesla आ रहा है साउथवर्ड्स में। इसका एक फिगर बनाया गया है, तो जो है राइट हम हैंड थंब रूल से अगर हम करेंगे तो ये हमारा इस टाइप से सर्कल बनाएगा, इस टाइप से करंट जाएगा अगर हम right hand hand thumb rule apply करेंगे तो। तो बाई एम्पियर थ्योरम देखेंगे तो एम्पियर थ्योरम क्या बोलता है, B dot two pi D equal to mu naught I है, करंट इनक्लोज जो है जो है वो आई है। तो बी इक्वल टू हमारा क्या आ जाएगा, अगर हम mu naught I two pi D नीचे आ जाएगा तो इस फार्मूला में अगर हम पुट करेंगे तो म्यू नोट का वैल्यू होता है four point two ten power minus seven, I का वैल्यू हमारा दिया हुआ है हंड्रेड एम्पियर और टू पाई इंटू डी का वैल्यू दिया हुआ है फोर मीटर। तो हम यहाँ पुट करेंगे तो five into ten to power minus six tesla आएगा। और जो हम राइट हैंड थंब रूल से अगर हम ये निकालेंगे डायरेक्शन तो हमारा साउथ हो जाएगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर एट में, सॉरी नाइन में। A magnetic needle is kept in a non uniform magnetic field, it experiences. अगर हम मैग्नेटिक नीडल को नॉन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक, मैग्नेटिक फील्ड में करेंगे, यानी कि आ, हर पॉइंट पर उसका मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो रहा है, तो ये क्या करेगा? तो आंसर हमारा होगा फोर्स और टॉर्क दोनों एक्सपीरियंस करेगा। इसका एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है, force as well as torque both acts on magnetic needle kept in a uniform magnetic field. एक थियोरेटिकल क्वेश्चन है, इसका की कंसेप्ट थोड़ा देख लेते हैं। Magnetic field on the equatorial position is when point lies on equatorial line of magnetic dipole, it is called as broad side position of tangent B position. ठीक है, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर टेन में। Two identical conducting rods are first connected independently, independently to two vessels on containing water at 100 degrees Celsius and the other containing ice at 0 degree Celsius. In the second case, the rod are joined end to end and connected to the same vessels. Let Q1 and Q2 gra-, gram per second be the rate of melting of ice in two cases respectively. The ratio Q1 by Q2 is equal to. तो ये हमारा थर्मोडायनेमिक्स का क्वेश्चन है हीट ट्रांसफर का, तो इसका एक्सप्लेनेशन हम लोग देख लेते हैं। तो rate of change of heat जो होता है D Q by D T equal to L into D M by D T होता है। एल जो होता है लेटेंट हीट होता है, यानी कि thermal difference by therm, therm temperature difference, या ऐसे भी कर सकते हैं कि टेम्परेचर डिफरेंस बाई थर्मल जो डिफरेंस होता है वो L into D M by D T होता है। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा डी एम बाई जो डी टी हो जाएगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू हो जाएगा वन बाई थर्मल रेजिस्टेंस, यानी कि Q is directly proportional to one by R. R यहाँ पे थर्मल रेजिस्टेंस है। अब कह रहा है in the first case rods are in parallel. First case में क्या है, रोड्स पैरेलल है तो थर्मल रेजिस्टेंस क्या हो जाएगा, आर बाई टू हो जाएगा, ठीक है, पैरेलल है और इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू होता है। While in the second case, case rods are in series and resistance is two R हो जाएगा, तो Q one by Q two हमारा क्या हो जाएगा, क्यू वन मेरा आर बाई टू आर थी आया था, मेरा क्यू वन का टू आर आया था और क्यू टू का आया था आर बाई टू, तो फोर बाई वन हमारा आंसर आ जाएगा। पहला में दिया था आ, क्या, ends are connected in same vessel independently. अब आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर 11 में, विच स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट, कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है? तो ए है सही, all reversible cycles have same efficiency, जितने भी रिवर्सिबल साइकिल्स हैं उनका एफिशिएंसी सेम होता है, ये हमारा इनकरेक्ट है, ठीक है। बाकी जो हमारा बी सी डी है वो सारे सही हैं। रिवर्सिबल साइकिल है more efficiency than irreversible one, सही है। Carnot cycle is reversible one, बिल्कुल सही है। और Carnot cycle has the maximum efficiency on all cycle, क्योंकि कार्नोट इंजन इसलिए बनाया गया था कि मैक्सिमम एफिशिएंसी दे। तो एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है, all reversible cycle do not have the same efficiency, ये हमारा थियोरेटिकल क्वेश्चन था। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 12 में, an ideal gas heat engine operates in a Carnot cycle between 227 degree Celsius and 127 degree Celsius. It absorbs 6 into 10 to power 4 joule at the higher temperature. The amount of heat converted into work is. तो हम यहाँ एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। तो using the relation W, W by Q1 equal to Q2 minus Q2 by Q1 एक फार्मूला होता है। तो यहाँ पे W by Q1 equal to हो जाएगा 1 minus Q2 by Q1। यहाँ पे हमारा हीट इंजन का कार्नोट साइकिल का ये फार्मूला होता है। तो यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे तो W by Q one equal to one minus T, Q two by Q one की जगह पर T two minus T two by T one रख सकते हैं, क्योंकि Q one by Q two क्या होता है, T one by T two के बराबर होता है। तो हमारा W इक्वल टू यहाँ पर अगर, अ, फार्मूला इक्वेट करेंगे तो Q one into one minus T two by T one होगा, और वर्क डन हमारा यहाँ पर क्या हो जाएगा, क्यू वन यहाँ पे दिया हुआ है हमारा six into ten to power four दिया हुआ है, उस-, उसके बाद वन माइनस, अब यहाँ पे टेम्परेचर जो है टू ट्वेंटी सेवन डिग्री सेल्सियस में है दोनों, तो उसको हम टू सेवेंटी थ्री से ऐड करेंगे तो केल्विन में आ जाएगा। वैल्यू पुट करें तो हमारा one point two into ten to power four joule आ जाएगा। अब आते हैं थर्टी नंबर में, If C, if C V, C P and C V denotes the specific heats of nitrogen, एक कांस्टेंट सी पी बोलते हैं कांस्टेंट प्रेशर पे स्पेसिफिक हीट, और सी वी जो क्या है वो कांस्टेंट वॉल्यूम पे स्पेसिफिक हीट है। तो दिया हुआ है दोनों का, if of nitrogen per unit mass at constant pressure and constant volume respectively, then तो क्या बत, इसमें बताना कौन सा फार्मूला सही होगा। तो हमारा ये थियोरेटिकल क्वेश्चन ही एक क्वेश्चन रिपीट भी किया हुआ है, neet में पूछ चुका है, ए आई ट्रिपल ई में, जेई में पूछ चुका है। C P minus C V equal to R by twenty eight होगा। इसका एक फार्मूला है हमारा molar heat capacity equal to molar mass into specific heat capacity. So the molar heat capacity at constant pressure and constant volume will be, इसका एटॉमिक वेट क्या होता है नाइट्रोजन का 28 होता है, तो 28 into C P and 28 into C V respectively हो जाएगा। इसलिए 28 C P minus 28 C V equal to R हो जाएगा। C P by C V, C P minus C V करेंगे तो आर बाई 28 हमारा हो जाएगा। आते हैं क्वेश्चन नंबर 14 में। At what temperature R M S speed of air molecules is doubled of that at N T P. कितने टेम्परेचर के बाद जो है वो आर एम एस स्पीड एयर का क्या हो जाएगा, डबल हो जाएगा। तो हम यहाँ जानते हैं कि आर एम एस के फॉर्मूला से हम जानते हैं कि जो वी आर एम एस जो होता है वो directly proportional to under root T होता है। इस फार्मूला को हम V one by V two से करके देखेंगे तो अगर अंडर रूट हटाएंगे तो V one square by V two square equal to T one by T two हो जाएगा। तो वी, वी वन जो है वो वी है, वी मान लिए हैं, और वी टू यहाँ क्या कह रहा है, डबल कह रहा है, तो स्क्वायर करेंगे तो फोर वी स्क्वायर हो जाएगा। टी वन मेरा हो जाएगा टू सेवेंटी थ्री, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे एन टी पी दे, पे दे रहा है एंड नॉर्मल टेम्परेचर प्रेशर, और टी टू यहाँ पे निकालना है, तो यहाँ पे हमारा 1092 केल्विन आ जाएगा। इसको अगर कन्वर्ट करेंगे डिग्री सेल्सियस में, क्योंकि हमारा ऑप्शन डिग्री सेल्सियस में है, तो हाँ, हमारा यहाँ पे आ जाएगा 819 डिग्री सेल्सियस। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 15 में। ये भी एक हमारा थियोरेटिकल क्वेश्चन है। तो during adiabatic change specific heat क्या होता है, तो स्पेसिफिक हीट हमारा यहाँ पे जीरो होता है। एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। In adiabatic process delta H जो होता है हमारा जीरो होता है, इसलिए C इक्वल टू जानते हैं फॉर्मूला से, C इक्वल टू जो स्पेसिफिक हीट है जो delta H by N delta T होता है, N equal to number of moles होता है, ठीक है, एच जो है इंथैल्पी होता है, तो hence zero is the correct answer हमारा हो जाएगा। अब आते हैं 16 नंबर क्वेश्चन में। A police car with a siren of frequency 8 kilohertz is, is moving with uniform velocity 36 kilometer per hour towards a tall building which reflects the sound waves. The speed of sound in air is 320 meter per second. The frequency of the siren heard by the car driver is. तो ये हमारा जो क्वेश्चन है वो साउंड वेव्स का है, डॉपलर इफेक्ट का क्वेश्चन। हर साल एक क्वेश्चन आता ही है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है साउंड वेव का। तो हम इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं।
इसका एक फॉर्मूला जो होता है वो भी हम देखेंगे। तो पहले तो यहाँ पे हम थर्टी सिक्स किलोमीटर पर आवर को हम आई एस आई यूनिट में कन्वर्ट करना जरूरी है। तो पाँच बटा अठारह से हम करते हैं तो थर्ड छत्तीस इंटू पाँच बटा अठारह करेंगे तो हमारा दस मीटर पर सेकेंड आ जाएगा। उसके बाद apparent frequency of sound heard by car driver क्या हो जाएगा, तो हमारा जो एपरेंट फ्रीक्वेंसी है F double dash equal to F into V plus V naught by V minus V S होता है, क्योंकि यहाँ पे आ, क्या हो रहा है, टुवार्ड्स जो सायरन है जो बिल्डिंग की तरफ आ रहा है, ठीक है। तो इसे इसी तरह से हम प्लस माइनस देखते हैं, ठीक है। आप एक बार डॉपलर इफेक्ट पढ़ लेंगे, आप समझ जाएंगे कि कहाँ पे प्लस लिखते हैं, कहाँ पे माइनस लिखते हैं। और इसका एक ट्रिक भी है कि आप वी ओ और वी एस, वी ओ कहाँ होता है, वी एस कहाँ होता है, इसमें थोड़ा कन्फ्यूजन होता है एग्जाम टाइम में। तो आप ऐसे ही इसका ट्रिक याद सकते हैं कि ऑफिसर जो होता है ऊपर रहता है और जो सर्वेंट होता है, नौकर जो होता है नीचे रहता है। तो वी ओ जो है वो ऑब्जर्वर का वेलोसिटी ऊपर होगा, सर्वेंट का नीचे, वी एस नीचे लिखेंगे सोर्स का। तो ऐसे आप फार्मूला फिर पुट करेंगे। तीन सौ बीस जो है साउंड का वेलोसिटी है तो तीन सौ बीस प्लस दस हो जाएगा। यहाँ पे दस दिया हुआ है हमारा साउंड का, इसका वेलोसिटी दिया हुआ है आ, पुलिस कार का, ठीक है, यानी कि ऑफिसर का, और रिफ्लेक्ट कर रहा है ना, तो रिफ्लेक्ट कर रहा है तो फिर इसी का एक करेंगे, नीचे भी दस ही रखेंगे, ठीक है। तो उसके बाद हम जो वैल्यू पुट करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा एट पॉइंट फाइव किलो हर्ट्ज, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स सेवनटीन में। A body moving in a straight line with constant acceleration covers distances A and B in successive equal time interval of t. The acceleration of the bodies, इसका एक्सेलरेशन क्या होगा? तो इसका आंसर है b minus a by t square. इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। तो हमारा जो एक्सेलरेशन का जो फॉर्मूला है ए इक्वल टू, सॉरी यहाँ पे डिस्टेंसेज है ना, ए और बी डिस्टेंस है, एक्सेलरेशन नहीं है, तो S equal to U T plus half A T square से करते हैं। तो ए, ए जो डिस्टेंस है उसका U T plus half capital A T square हो जाएगा, और जो स्मॉल बी है U plus A T, plus, A U plus U T, U T कहते हैं ना, तो यू क्या हो जाएगा, U plus A T into T करेंगे plus half A T square करेंगे, तो हमारा ए जो हो जाएगा B minus A by T square आ जाएगा हमारा आंसर। क्वेश्चन नंबर एट, एटीन आते हैं। A particular at particular instant a stationary observer on the ground sees a package falling with speed v1, आ, ठीक है, एट एन एंगल थीटा, ठीक है। अब ये शायद जो क्वेश्चन है प्रोजेक्टाइल मोशन का क्वेश्चन है। And angle theta to the vertical to a pilot flying horizontally with a constant speed v relative to ground, ठीक है। The package appears to be falling vertically with a speed v2 at the same instant. The speed of the pilot relative to, to the ground v, तो ये रिलेटिव वेलोसिटी का हो सकता है। तो यहाँ पे हम डायग्राम से देख सकते हैं कि ये पायलट का ऐसे ये वेलोसिटी है और ये है वेलोसिटी इसका है जो स्टेशनरी ऑब्जर्वर का है, ठीक है। तो हम अगर यहाँ पे रिलेटिव वेलोसिटी करेंगे, वी वन इस डायरेक्शन में हो जाएगा हमारा और वी टू इस डायरेक्शन में हो जाएगा, ठीक है। तो we can see from the diagram vector v one is resultant of two vectors v and v two का जो रिजल्टेंट है वो वी वन आ जाएगा। तो हम यहाँ पे आसानी से निकाल सकते हैं पाइथागोरस थ्योरम से, v इक्वल टू क्या हमारा हो जाएगा, v one square minus v two square का अंडर रूट हो जाएगा। यहाँ पे वेक्टर एडिशन लॉ से हम निकाल सकते हैं। ये हमारा रिलेटिव क्वेश्चन का क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर 19 आते हैं। The block of mass M is placed on a rough horizontal floor and it is pulled by an ideal string by a constant force F as shown. As the block moves towards right on the floor, then the frictional force on the block is. ये फ्रिक्शन का क्वेश्चन है, हमारा इसका आंसर है डिक्रीज करेगा। क्यों? एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं कि as the block moves towards right, जब राइट में ब्लॉक मूव करेगा तो नॉर्मल रिएक्शन क्या होगा, normal reaction on it decrease करेगा, therefore frictional force on it decrease करेगा। नॉर्मल रिएक्शन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है एफ, जो फ्रिक्शनल फोर्स क्या होता है F equal to mu into N होता है, ठीक है। नॉर्मल फोर्स के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो रहा है, तो जब नॉर्मल फोर्स डिक्रीज करेगा तो हमारा फ्रिक्शन भी डिक्रीज करेगा। क्वेश्चन नंबर 20 आते हैं। Three charges are placed at the vertex of an equilateral triangle as shown in the figure. The value of Q for which the electrostatic potential energy of the system is zero is. तो हम हमारे यहाँ तीन चार्ज दिया हुआ है, तीनों इक्विलेटरल ट्रायंगल के वर्टेक्स पर रखा हुआ है, तीनों कोने पे। Plus Q capital Q charge है एक, minus Q minus Q small Q charge लिखा हुआ है। तो हम यहाँ हमारा यहाँ इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल जीरो कितना वैल्यू कैपिटल क्यू का रखे तो हो जाएगा। बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, हमारा answer minus Q by two आता है। तो यहाँ पे एक फॉर्मूला से हम लोग देखते हैं, एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो electrostatic potential energy of the system of the charge क्या हो जाएगा, E equal to one by four pi epsilon naught, सबका चार्ज देखेंगे कैपिटल क्यू चार्ज पे, तो स्मॉल क्यू पे क्या हो जाएगा, capital Q into small Q by A, इसका जो डिस्टेंस है, फिर capital Q into small Q by A, और दोनों स्मॉल क्यू स्मॉल क्यू का आप आपस में लगेगा, एनर्जी निकालना रहेगा, तो Q square by small A हो जाएगा। तो यहाँ पे हम अगर, अगर पूरा सारा इक्वेट करें तो हमारे यहाँ पूछ रहा है कि एनर्जी क्या होना चाहिए, पोटेंशियल एनर्जी जीरो होना चाहिए सिस्टम का। तो यहाँ पे हम सिस्टम का हम जीरो पुट कर देंगे, तो यहाँ पे हमारा Q equal to minus Q by two आ जाएगा।
ठीक है, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 21 पे। A force of 7 i cap plus 6 k cap Newton makes a body move on a rough plane with a velocity of 3j plus 4k cap meter per second. The power in a watt delivered by the force is. तो हमारा यहाँ पावर निकालना है, फोर्स दिया हुआ है, वेलोसिटी दिया हुआ है, यहाँ डॉट प्रोडक्ट होता है हमारा पावर का, P equal to F dot V होता है। तो P equal to हम यहाँ पे डॉट प्रोडक्ट निकाल लेंगे, seven I cap plus six J cap six six K cap into three J cap plus four K cap. तो हमारे यहाँ सेवन थ्री जाए ट्वेंटी वन और सिक्स फोर जा, यहाँ सॉरी यहाँ पे के कैप दिया हुआ है ना, तो आई को आई से हम इक्वेट करते हैं और जे को जे को करेंगे, के से के करेंगे। तो आई का कुछ है नहीं, तो यहाँ पर सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, केवल के से के को मल्टीप्लाई करेंगे, वो तो जीरो हो जाएगा। आई को जैसे करेंगे तो क्योंकि I डॉट जे हमारा जीरो होता है, ठीक है, तो हमारा यहाँ पे हमारा आंसर आ जाएगा ट्वेंटी फोर वाट। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 22 में। Two bodies of six K G and four K G masses have their velocity five I cap minus two J cap plus ten K cap and ten I cap minus two J cap plus five I five K cap respectively. Then the velocity of their centre of mass is. इसका सेंटर ऑफ मास का वेलोसिटी निकालना है। दो बॉडी दिया हुआ है, सिक्स के जी और फोर के जी दिया हुआ है। तो हमारा यहाँ बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आप फार्मूला यहाँ लगा सकते हैं। मास क्या क्या दिया हुआ है, M one equal to six K G, M two equal to four K G, V one दिया हुआ है, वी टू दिया हुआ है। वेलोसिटी ऑफ सेंटर मास क्या होता है, M one V one plus M two V two by M one plus M two हो जाता है। तो हम यहाँ से निकाल सकते हैं, यहाँ पे ऐड करके, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, seven I minus two J plus eight K, answer C हो जाएगा। अब आते हैं question number 23। Which of the following statement is false for a particle moving in a circle with a constant angular speed? कौन सा स्टेटमेंट जो है फॉल्स है? अगर कोई पार्टिकल अगर सर्कल में जा रहा है, कांस्टेंट एंगुलर स्पीड से जा रहा है, तो हमारा बी जो हो जाएगा वो स्टेटमेंट फॉल्स हो जाएगा। The acceleration vector is tangent to the circle नहीं होगा। हमारा बी ऑप्शन जो है वो सही है क्योंकि ये यहाँ यहाँ फॉल्स पूछ रहा है, और बाकी सारे जो ऑप्शन है ए सी डी वो सही है। The velocity vector is tangent to the circle सही है, the acceleration vector points to the centre of the circle सही है, the velocity and acceleration vector are perpendicular to each others बिल्कुल सही है। यहाँ पे हम देख लेते हैं एक्सेलरेशन क्या लिखा है, वही लिखा है the acceleration vector acts along the along the radius of the circle, जो है वो रेडियली एक्ट करता है, ठीक है, एक्सेलरेशन वो टेंजेंशियली नहीं करता है। The given statement is false है, ठीक है। हम लोग फिगर भी बनाते हैं ना, जैसे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स हो गया, सेंट्रीफ्यूगल एक्सेलरेशन हो गया। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है तो सेंट्रीफ्यूगल एक्सेलरेशन बनेगा, सेंट्रीपीटल होता है तो क्या रेडियली ही होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी क्वेश्चन था, इजी था।
24 देखते हैं, ग्रेविटेशन का क्वेश्चन है। ग्रेविटेशन का क्वेश्चन, ग्रेविटेशन चैप्टर बहुत ही है, ग्रेविटेशन हर साल आते हैं क्वेश्चन एक या दो, आप जरूर उसको रिवाइज करके रखेंगे। A satellite of mass m revolves around the earth of radius r at a height x from its surface. If g is the acceleration due to the gravity on the surface of the earth, the orbital speed of satellite, satellite का orbital speed निकालने के लिए बोल रहा है। रेडियस दिया हुआ है, सैटेलाइट का मास दिया हुआ है, हाइट x दिया हुआ है। अब हम यहाँ पे देखते हैं फॉर फॉर्मूला देखते हैं सैटेलाइट का क्या होता है फॉर्मूला। सेंट्रीपिटल फोर्स जो है वो ग्रेविटेशनल फोर्स के इक्वल हो जाएगा, न्यूटन्स थर्ड लॉ लगाएंगे यहाँ पे, तो सेंट्रीपिटल फोर्स हमारा क्या हो जाएगा, M V naught, M V by M V square by R होता है, तो आर जो है डिस्टेंस क्या करेंगे, M V naught square by R plus X करेंगे, क्योंकि इसका जो स्पीड है वो we not मान लेंगे, ठीक है। We not निकालना है तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे हम अगर इक्वेट करेंगे ग्रेविटेशनल फोर्स हो जाएगा क्या, G M M by R plus X square करेंगे। अगर यहाँ, अगर यहाँ पे इक्वेट करेंगे कैप जी एम को, अगर स्मॉल जी को हम अगर, अ, कैपिटल जी एम को अगर हम जी से प्रेस करेंगे G M by R square करके, तो हमारा यहाँ we not जो आ जाएगा वो under root G R square by R plus X आ जाएगा, आंसर डी हो जाएगा हमारा। 25 में आते हैं, the time period of a satellite of earth is 5 hours. इसका सैटेलाइट का ये भी ग्रेविटेशन का क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज आप ग्रेविटेशन रिवाइज कर लेंगे। The time period of satellite of earth is 5 hours. If the, if the separation between the earth and the satellite is increased to 4 times the previous value, the new time period will be. बहुत ही सिंपल है, केपलर लॉ से हम जानते हैं T square equal to directly proportional to क्या होता है, आर क्यूब। अगर यहाँ हम अगर T one by two two का होल स्क्वायर करेंगे, R one by R two का होल क्यूब से, तो यहाँ पे हम पुट करेंगे तो वन बाई क्या कर रहा है, 4 टाइम्स हो रहा है, तो वन बाई फोर कर देंगे, टी टू फोर हो जा रहा है, और यहाँ पे वन बाई सिक्सटी फोर कर देंगे। अगर, अ, वन बाई फोर का क्यूब करेंगे तो क्या हो जाएगा, वन बाई सिक्सटी फोर हो जाएगा। तो हमारा T one by T two क्या हो जाएगा, वन बाई एट हो जाएगा। अब यहाँ से हम टी टू निकालेंगे तो एट इंटू टी वन आ रहा है, यानी कि, अ, अब टी वन का वैल्यू हम यहाँ पे दिया हुआ है 5 आवर्स, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, 40 आवर्स हो जाएगा हमारा आंसर। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 26 में। A particle moves so that its acceleration a is given by a a equal to minus bx, where x is displacement from equilibrium position and b is a non-negative real constant. The time period of oscillation of the particle क्या होगा? ठीक है, एस एच एम का क्वेश्चन है हमारा। तो बताया जा रहा है कि यहाँ एक्सप्लेनेशन में the relation between, uh, acceleration a and displacement x for a body in S H M is a equal to minus omega square x given a equal to minus b x. On compare, अगर हम कंपेयर करेंगे यहाँ ए का जो फॉर्मूला होता है एक्सेलरेशन का माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स होता है और ए यहाँ हमारा माइनस बी एक्स दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ से कंपेयर कर देंगे, ए का value minus b x put कर देंगे तो हमारा omega square equal to B आ जाएगा। अब हम जानते हैं कि, अ, ओमेगा यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, omega equal to one root B आ जाएगा। उसके बाद omega equal to pi by T होता है, तो यहाँ से हम टाइम पीरियड निकाल सकते हैं, हमारा आंसर आ जाएगा two pi by under root B हो जाएगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 27 में, ठीक है। Wooden block performs S H M on a frictionless surface with frequency V naught. The block carries a, a charge plus Q on its surface. It is now, uh, it if now a uniform electric field is switched on as, as shown, then the SHM of the block will be. तो ये हमारा SHM और इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का कंबाइंड क्वेश्चन है, तो इसका हमारा आंसर हो जाता है ऑफ द सेम फ्रीक्वेंसी में करेगा विथ शिफ्टेड मीन पोजीशन, उसका मीन पोजीशन जो है शिफ्ट कर जाएगा क्योंकि यहाँ पे फोर्स लग जाएगा इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, उसके बाद फिर SHM करेगा। एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं क्या बता रहा है हमारा, लंबा चौड़ा है। फ्रीक्वेंसी ऑफ फ्रीक्वेंसी और time period of S H M is dependent on variable force पे डिपेंड करता है टाइम पीरियड और time period. It does not depend on constant external force. Constant external force can only change the mean position को ही चेंज कर सकता है कांस्टेंट जो एक्सटर्नल फोर्स हम लगा रहे हैं। तो for example in the given question में क्या हो रहा है, mean position is at natural length of a spring in the absence of electric field, whereas in the presence of electric field mean position क्या हो जा रहा है, uh, will be obtained after compression of x naught हो जाएगा, where x naught is given by k x naught equal to q q u हो जाएगा और x naught equal to q u by k हो जाएगा। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, और the same frequency and with shifted mean position हो जाएगा, ठीक है। F equal to K x होता है स्प्रिंग का, यहाँ स्प्रिंग भी दिया हुआ है तो स्प्रिंग का भी क्वेश्चन आ ये उसमें हो गया, एस एच एम भी आ गया और इलेक्ट्रोस्टैटिक्स आ गया। क्वेश्चन नंबर हम 28 देखते हैं, ये हमारा साउंड वेव का क्वेश्चन है। The velocity of kerosene oil in a horizontal pipe is 5 metre per second. If g equal to 10 metre per second then the velocity head of oil will be. यहाँ पे हेड ऑफ ऑयल का वेलोसिटी कह रहा है, ये हमारा शायद टर्मिनल वेलोसिटी का ये है, ठीक है। यहाँ पे जो वेलोसिटी ऑफ हेड एच करेंगे वो हमारा formula V square by two, V square by U, U square plus two A G S होता है ना, उससे कर सकते हैं। वी, वी स्क्वायर जो क्या बोलते हैं मोशन अंडर ग्रेविटी होता है ना, उससे हम बना सकते हैं। U square equal to two G H होता है, तो यहाँ पे एच इक्वल टू हम कर देंगे V square by two G, तो यहाँ वैल्यू पुट कर देंगे five by two into ten कर दें तो वन पॉइंट टू फाइव हमारा आ जाएगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन में। The terminal velocity v of a spherical ball of lead of radius r falling through a viscous fluid varies with r such that, तो हमारा यहाँ पे आंसर हो जाएगा v by r square equal to constant. Terminal velocity का ये क्वेश्चन है, तो यहाँ पे हम देखेंगे क्या हमारा एक्सप्लेनेशन है। The terminal velocity is given by v equal to two two r square into rho minus rho naught into g by nine eta. ये हमारा फॉर्मूला है, इसे याद रखें। अब यहाँ पे हम इक्वेट करेंगे तो v by r square equal to two rho minus rho naught into g by n eta equal to constant हमारा हो जाएगा, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर हम थर्टी में। Two particles of masses m one and m two initially at rest start moving towards each other under their mutual force of attraction, ठीक है। दोनों म्यूचुअल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन से क्या हो रहा है, आ रहा है, ठीक है। तो ये तो हमारा सेंटर मास मास का क्वेश्चन है, mutual mutual force of attraction से आता है तो, तो जीरो हो जाता है, तो ऐसे ही थ्योरेटिकल क्वेश्चन बन जाएगा। The speed of centre of mass at any time t when they are at distance r apart is zero हो जाएगा, क्योंकि इसका इनसाइड अपना अंदर का फोर्स है, ठीक है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, ठीक है। तो हम इसका solution देख लेते हैं। थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, as initially both the particles are at rest, therefore velocity of centre of mass r was zero and if there is no external force, external force नहीं रहेगा तो सेंटर ऑफ मास जो होता है वो चेंज नहीं करेगा, कांस्टेंट रहेगा, so it should be equal to zero. Question number thirty तक आ गए हैं, पंद्रह क्वेश्चन और बचा हुआ है, फटाफट कर ले रहे हैं, पूरा वीडियो जरूर देखें बेनिफिट लेने के लिए। थर्टी वन देखते हैं फटाफट, ये भी हमारा एक्स्ट्रा थ्योरेटिकल क्वेश्चन नहीं है। एंगुलर मोमेंटम इज कंजर्व्ड, कब कंजर्व्ड होता है, तो हमारा आंसर डी है, व्हेन एक्सटर्नल टॉर्क एब्सेंट रहेगा तब। ऑलवेज और never no external when external force, ये सब गलत है। हमारा एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। According to the law of conservation of angular momentum, if there is no external torque on the system then the angular momentum remains constant. Question number thirty two, How many different wavelength may be observed in the spectrum from a hydrogen sample if the atoms are excited to the third excited state? हमारा यहाँ एक एटॉमिक स्ट्रक्चर का क्वेश्चन है, कितने सारे वेवलेंथ ऑब्जर्व होंगे जब हम थर्ड एक्साइटेड स्टेट में आएंगे, तो इसका आंसर हो जाएगा 6। हम यहाँ पे एक फॉर्मूला आता है, the number of possible transition is given by the following formula, capital N equal to number equal to N into N minus one. जो एन जो है हमारा एक्साइटेड स्टेट का दिखा रहा है, तो यहाँ पर थर्ड एक्साइटेड स्टेट का रहा है तो एन इक्वल टू 4 हो जाएगा। एक्साइटेड स्टेट से एक ज़्यादा होता है एन, क्योंकि एक्साइटेड स्टेट होके ही आगे जाएगा वो, इसलिए एन का वैल्यू हम four into four minus one by two करेंगे तो हमारा 6 आ जाएगा आंसर। ठीक है, आप डायग्राम बना के भी कर सकते हैं, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, थियोरेटिकल क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 33, ठीक है, पीछे हम क्वेश्चन 32 देख चुके थे, 33 में आते हैं। As an electron makes a transition from an excited state to the ground state of a hydrogen like atom ion, तो क्या हो जाएगा अगर इलेक्ट्रॉन को हम, अ, इलेक्ट्रॉन मेक्स अ ट्रांजिशन हो रहा है from excited state to ground state में जा रहा है। ठीक है, ये भी एटॉमिक स्ट्रक्चर का क्वेश्चन है। हम तीन तीन इस test में तीन तीन एटॉमिक स्ट्रक्चर का हम लोग क्वेश्चन देख चुके हैं, तो इंपॉर्टेंट यहाँ हो जाता है। तो यहाँ इसका आंसर हो जाएगा इट्स काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज करेगा बट पोटेंशियल एनर्जी और टोटल एनर्जी डिक्रीज करेगा अगर हम एक्साइटेड स्टेट से ग्राउंड स्टेट में जाएंगे तो। एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। फार्मूला हमारा होता है E equal to, uh, minus E square by four pi epsilon R होता है, इक्वल टू पोटेंशियल एनर्जी होता है। और तो यहाँ पर हमारा के इक्वल टू क्या हो जाएगा, काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगा, E square by four pi epsilon R. अगर हम टोटल एनर्जी करेंगे इक्वल टू ई प्लस के तो minus E square by eight pi epsilon R हो जाएगा। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि आज electron de excite from an excited state to ground state हो रहा है तो क्या हो रहा है, के इंक्रीज करेगा बट जो पोटेंशियल के मतलब कि जो काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज करेगा और जो पोटेंशियल एनर्जी और टोटल एनर्जी हो वो डिक्रीज करेगा। Question number 34, when the nucleus of U two thirty eight, इसका मास है यूरेनियम का और 92 यूरेनियम का है और डिसइंटीग्रेट हो रहा है to give one nucleus of uranium eighty two, two zero six, the number of alpha particles emitted and the number of beta particles emitted. ये भी एक तरह का थियोरेटिकल क्वेश्चन ही है, सिंपल था, थियोरेटिकल नहीं कर सकते हैं, सिंपल कैलकुलेशन वाला क्वेश्चन है। तो ये रेडियोएक्टिविटी का क्वेश्चन है, तो हमारा यहाँ पर 8 और 6 रिस्पेक्टिवली आ जाएगा। आप यहाँ पे दोनों का जो, अ, एटॉमिक मास है और एटॉमिक नंबर, नंबर है दोनों माइनस करके और अल्फा और बीटा का आप यहाँ पे निकाल सकते हैं। अल्फा का जो होता है एच ई टू फोर होता है तो 2 होता है एटॉमिक नंबर और 4 होता है हमारा यहाँ पे एटॉमिक मास, तो 4 माइनस कर देंगे, देख-, देखते हैं कितना मास उसका डिक्रीज हो रहा है। फिर एटॉमिक नंबर बीटा का क्या होता है, बीटा का 1 0 होता है, एटॉमिक मास नहीं घटता है बीटा पार्टिकल निकलने से और एटॉमिक मास बढ़ जाता है। तो उसको ऐसे करके हम बना सकते हैं।
बहुत ही इजी क्वेश्चन है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 35 में। ये भी हमारा मॉडर्न Physics का क्वेश्चन है। मॉडर्न Physics बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है हर एग्जाम के लिए, neet के लिए। In the photoelectric effect the kinetic energy of electrons emitted from the metal surface depends on, जो फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट में जो काइनेटिक एनर्जी किस पर डिपेंड करता है, तो सिर्फ और सिर्फ frequency of light, incident light पे डिपेंड करता है। Intensity of light, velocity of light और इंटेंसिटी सब पे नहीं करता है। इससे एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं हमारा क्या है, बहुत लंबा दिया हुआ। Four Einstein's photoelectric equation, the maximum kinetic energy of photoelectron emitted from metal surface is E K and W equal to work function होगा, तब क्या हो जाएगा, जो E equal to होता है H nu by W होता है, यानी W five ही लिख सकते हैं वर्क फंक्शन को। तो if V naught is threshold frequency then W equal to क्या हो जाएगा, H, H V naught हो जाएगा। ई के हमारा, हमारा जाएगा H nu, H, H nu minus H nu naught equal to क्या हो जाएगा, H into nu minus nu naught हम लिखते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे हम from the equation it is clear that maximum kinetic energy of electron will increase almost linearly with increase in the frequency of the incident light, यानी कि फ्रीक्वेंसी पे ही डिपेंड करेगा, बाकी सब पे नहीं करेगा। क्वेश्चन नंबर 36 देखते हैं फटाफट। A simple pendulum is suspended from the ceiling of a lift. When the lift is at rest, its time period is t. With what acceleration should the lift be accelerated upwards in order to reduce its period to t by 2? G is the acceleration due to gravity. तो हमारा यहाँ पे आंसर आ जाएगा थ्री जी। हम देख लेते हैं इसका एक्सप्लेनेशन। तो हमारा time period of simple, simple pendulum का फार्मूला होता है T equal to two pi under root L by G. When the lift is moving, अगर लिफ्ट अगर मूविंग अप हो जाएगा तो फार्मूला हो जाएगा जी प्लस ए कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर वैल्यू पुट करेंगे तो टी कह रहा है टी बाई हाफ हो जा रहा है, तो equal T by half put अगर करेंगे, दोनों इक्वेशन इक्वेट करेंगे तो हमारा ए इक्वल टू हमारा आ जाएगा थ्री जी आ जाएगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 37 में। ये एक थियोरेटिकल क्वेश्चन दिया हुआ है, फटाफट देखते हैं। The difference in the variation of resistance with temperature in a metal and a semiconductor arise essentially due to difference in the, यानी कि टेम्परेचर, रेजिस्टेंस और टेम्परेचर में जो डिफरेंस हो रहा है वो कैसे कर रहा है। तो हमारा आंसर है variation of number of charge carrier with temperature, यानी कि टेम्परेचर बढ़ाने पर चार्ज कैरियर क्या होता है, बढ़ता है, ठीक है। ये सेमीकंडक्टर क्वेश्चन है, ये भी मॉडर्न Physics का क्वेश्चन है, आप जरूर रिवाइज रखें। Variation of the number of charge carriers with temperature responsible for the variation of resistance in a metal and semiconductor. अगर हम हीट अगर बढ़ाएंगे तो मेटल का जो रेजिस्टेंस है वो बढ़ता है और सेमीकंडक्टर का रेजिस्टेंस घटता है, क्योंकि इलेक्ट्रॉन ज़्यादा निकलते हैं सेमीकंडक्टर में।
ठीक है, अब आते हैं 38। A photon of light enters a block of glass after traveling through vacuum. The energy of the photon on entering the glass block. ठीक है, ये भी हमारा सेम, मॉडर्न Physics का क्वेश्चन है। अब यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा stage the same because the frequency of the radiation does not change. अगर फ्रीक्वेंसी डज नॉट चेंज हो रहा है तो हमारा जो है वो एनर्जी फोटोन का एनर्जी चेंज नहीं होगा। ठीक है, थ्योरेटिकल क्वेश्चन था, देख लेते हैं हम explanation. Frequency of light does not change with medium and energy of photon is given by equal to h nu. फटाफट देखते हैं, बैटरी कम हो रहा है, 7% हो गया है, फटाफट करते हैं यार। 39, in a common emitter transistor amplifier beta दिया हुआ है 60, आर नॉट दिया हुआ है 5000 ohm and internal resistance of transistor दिया हुआ है 500 ohm. The voltage amplification of the amplifier will. ये भी बहुत इजी क्वेश्चन है, ये भी ट्रांजिस्टर का क्वेश्चन दिया हुआ है हमारे सेमी कंडक्टर क्वेश्चन चैप्टर का, मॉडर्न Physics का। तो हम वोल्टेज एम्पलीफिकेशन जो ये भी होता है beta into R O output by R I input होता है। तो हमारा यहाँ बीटा दिया हुआ है 60 और आउटपुट हमारा दिया हुआ है 5000 ओम और इनपुट दिया हुआ है 500 ओम। अगर यहाँ पे हम कैलकुलेट करें तो सिक्स हंड्रेड ओ, सिक्स हंड्रेड आंसर आ जाएगा। बहुत इजी क्वेश्चन है। आते हैं क्वेश्चन नंबर 40 में। An object is placed asymmetrically between two plane mirrors inclined at an angle of 72 degree. The number of image formed is, ये हमारा रे ऑप्टिक्स का क्वेश्चन है। 72 डिग्री पर किया हुआ है तो हमारे यहाँ फार्मूला होता है n equal to 360 by seventy two. यहाँ पे हमारा एन फाइव आ रहा है यानी कि ऑड आ रहा है। तो नोट दैट अगर 360 बाई अगर थीटा अगर ऑड आता है तो एंड ऑब्जेक्ट लाई हो रहा है क्या, इसिमेट्रिकल हो रहा है, तो हमारा ऑड ही है तो हमारा 5 हो जाएगा आंसर। अगर इवन होता है तो हम उसमें कुछ और करते हैं, आप जरूर रिवाइज कर ले। आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर 41 में। For a prism of refractive index 1.732, the angle of minimum deviation is equal to the angle of prism, then the angle of the prism. ये भी हमारा रे ऑप्टिक्स का क्वेश्चन है। रे ऑप्टिक्स भी neet के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं हम। हम जानते हैं कि म्यू का जो फार्मूला होता है sine into lambda minimum plus A by two by sine A by two होता है। ठीक है, अब म्यू जो है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है प्रिज्म का, तो हमारा ए जो है एंगल ऑफ प्रिज्म हो जाएगा लेमडा मिनिमम, तो हमारा 1.732 करके साइन ए हमारा दिया है 1.372, तो साइन ए बाई ये भी फार्मूला है हमारा, साइन यहाँ पे हो जाएगा लेमडा मिनिमम, यहाँ पे निका For a prism minimum deviation sine A करेंगे by sine A by two करेंगे तो ये हमारा यहाँ पे 60 डिग्री आ जाता है, ठीक है। लंबा चौड़ा की कंसेप्ट इसमें दिया हुआ। आते हैं क्वेश्चन नंबर 42 में, a narrow slit of width 1 millimetre is illuminated by monochromatic light of wavelength 60 nanometer.